हेलो वेलकम दोस्तों तो स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो जैसा कि मैंने अपने ग्रुप पे कई स्टूडेंट्स की एक ही पोस्ट देखी है कि सर हमारा रिज़ल्ट कब आएगा, हमारा रिज़ल्ट कब आएगा। तो मैं आज थर्ड ईयर जो जिन्होंने ओ बी एग्ज़ाम यानी ओपन बुक एग्ज़ामिनेशन का अपना एग्ज़ाम दिया है अगस्त और सितंबर में तो मैं उनके रिज़ल्ट के बारे में आज बात करने जा रहा हूँ कि आपका रिज़ल्ट कब से आना स्टार्ट होंगे। तो जैसा कि आपको पता ही होगा, कोरोना के चलते हुए इस बार आपके एग्ज़ाम ऑनलाइन हुए थे, जो कि जुलाई से अगस्त में कराए गए थे। और इस बार तो रिज़ल्ट से पहले ही एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। यही विडम्बना सबसे बड़ी है। तो आप सभी के मन में एक ये डाउट होगा कि हमारा रिज़ल्ट कब तक आएगा, क्योंकि मैं जैसा कि पहले बोलता आ रहा था कि रिज़ल्ट फ़र्स्ट वीक में आएगा, फिर सेकंड वीक में आएगा, पर अभी तक घोषित नहीं हुआ है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपका जो रिज़ल्ट है प्यारे बच्चों, आपका रिज़ल्ट 25 तारीख मीन्स लास्ट वीक अक्टूबर के आना स्टार्ट हो जाएगा। यानी कि ये मान के चलिए इस वीक आपके फ़र्स्ट और सेकंड ईयर वालों के रिज़ल्ट आना स्टार्ट होंगे और थर्ड थर्ड ईयर के जो रिज़ल्ट है वो आपके अक्टूबर के लास्ट वीक से आना स्टार्ट हो जाएँगे, जिसमें कि आपका पहले बीए पॉलिटिकल ऑनर्स वालों का आएगा, फिर उसके बाद बीकॉम, फिर उसके बाद बीए प्रोग्राम वालों का। यानी कि मान के चलिए आपके नवंबर सिक्स तारीख तक, यानी कि छः तारीख तक आपके सारे रिज़ल्ट फ़र्स्ट, सेकंड और थर्ड ईयर वालों के साइड पर आ जाएँगे। और बाकी अब मैंने आपको बता दिया, इसलिए आप इस बारे में ग्रुप के अंदर जो कि मेरा ग्रुप है उसमें बार बार ये क्वेश्चन आप पूछते हो कि सर हमारा रिज़ल्ट कब आएगा, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आपका जो रिज़ल्ट है वो अक्टूबर के लास्ट वीक में आना स्टार्ट होगा। और हाँ, मैं आज एक बात और बताना चाहता हूँ कि जिन स्टूडेंट ने अपना ओपन बुक एग्जामिनेशन नहीं दिया है, क्यों क्या उनको दोबारा से एग्ज़ाम देना पड़ेगा या दोबारा से एडमिशन कराना पड़ेगा? तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जिन्होंने ओपन बुक एग्जामिनेशन अपना नहीं दिया है तो उनकी इस ईयर, क्योंकि उन्होंने एग्जामिनेशन तो दिया नहीं, तो वो उन उन चारों पेपर में तो उनकी एबसेंट लगेगी, तो उनकी फ़ीस जाएगी जो कि पैंतीस सौ रुपये अप्रॉक्स कुछ होगी, वो आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे पता चल जाएगा। तो पैंतीस सौ रुपये आपको फ़ीस पे करनी है, फिर आपका जो एग्ज़ाम है वो नेक्स्ट ईयर अप्रैल मई में होगा, पर अब की बार ओपन बुक एग्जामिनेशन नहीं होगा, आपके बार ऑफलाइन ही होगा। तो जो स्टूडेंट पूछ रहे थे कि क्या हमें दोबारा एडमिशन लेना पड़ेगा, जी हाँ, आपको एडमिशन नहीं, आपको फ़ीस भरनी पड़ेगी थर्ड थर्ड ईयर वालों की।
और बाकी जो एक्स स्टूडेंट है, एक्स स्टूडेंट भी इसी में आते हैं फाइनल ईयर वालों के लिए, फाइनल ईयर में ही इंक्लूड किए जाते हैं। और बाकी जो स्टूडेंट ये बोल रहे थे कि हमारा रिज़ल्ट कब आएगा, हमारा रिज़ल्ट कब आएगा, तो मैं आपको बता दिया है कि आपका रिज़ल्ट अक्टूबर के लास्ट वीक से, यानी सोमवार से, अगले सोमवार से आना स्टार्ट हो जाएंगे। आप जैसा कि देख सकते हो कि अभी फर्स्ट ईयर वालों की भी रिज़ल्ट क्लियर नहीं आए, बी कॉम और बी कॉम ऑनर्स वालों के उन्होंने रिज़ल्ट क्लियर कर दिए, पर बाकियों के रिज़ल्ट उन्होंने नहीं दिए। पता नहीं इस बार क्या उनको दिक्कत आ रही है, पर मेरे मानिए इनको रिज़ल्ट ये नवंबर के फर्स्ट वीक तक ये सारे रिज़ल्ट आप ऑफिशियल साइट पे अपलोड कर देंगे, इसलिए आप धैर्य बनाए रखिए। और रही रिज़ल्ट की, रिज़ल्ट तो आज या कल तो आना ही है, इसलिए आप ये मत सोचिए कि रिज़ल्ट आ जाएगा तो हम कुछ और कर लेंगे। रिज़ल्ट आने के बाद भी आपको एक महीने या पंद्रह दिन का टाइम होता है प्रोविजनल मिलने का, इसलिए ये मत सोचिए कि रिज़ल्ट आने के आते ही आप एडमिशन कराएंगे, अदर उसमें जाएंगे, इसलिए रिज़ल्ट जब आएगा आ जाएगा। और बाकी मैंने बता ही दिया आपका रिज़ल्ट अक्टूबर के लास्ट वीक में स्टार्ट हो जाएंगे, तो इसीलिए आप, आप अब से ये क्वेश्चन कोई कोई नहीं करेगा कि रिज़ल्ट कब आएगा। बाकी फर्स्ट और सेकंड ईयर वालों का जो रिज़ल्ट है वो आना स्टार्ट हो चुके हैं। ये मानिए कि इस वीक में आपके रिज़ल्ट आना स्टार्ट हो चुके हैं, तो जो आपके फर्स्ट और सेकंड ईयर वालों के रिज़ल्ट वो इस वीक तक पूरे हो जाएंगे, और जो नहीं होंगे वो नेक्स्ट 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 वीक में उन्हें जोड़ लेंगे। और बाकी फाइनल ईयर वालों को तो मैंने बता ही दिया है, इसलिए आप ये दोबारा कोई क्वेश्चन नहीं करेगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और मैं ऐसी अपडेट जो एस ओ एल डी यू और एन सी वेब की तरफ से कॉलेज से जो अपडेट होती है मैं आपको देता रहूँगा। यही मेरा ऑफिशियल चैनल है, तो इसे आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। बाकी आपको मैंने जेन्युइन न्यूज़ दी है, जिस जिस हिसाब से मुझे अपडेट मिली है, तो थैंक यू आप इस वीडियो को देखने के लिए।